नमस्कार, PP News Line के प्राइम टाइम में आप सबका स्वागत। मैं हूं रजनी अनुभव। आइए सबसे पहले नजर डालते हैं अब तक की प्रमुख सुर्खियों पर। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता गुलाम नबी आजाद ने कांग्रेस से दिया इस्तीफा। सोनिया को चिट्ठी लिख राहुल गांधी पर बचकाने व्यवहार का लगाया आरोप। अब जम्मू कश्मीर में कॉर्निया ट्रांसप्लांट की सुविधा होगी उपलब्ध। रेलवे स्टेशन पर यार्ड की रीमॉडलिंग के चलते जम्मू और कटरा में ट्रेन के शेड्यूल में किया गया फेरबदल। और लंपी त्वचा रोग के मामले बढ़ने के बाद अब प्रदेश सरकार आई हरकत में। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता गुलाम नबी आजाद ने कांग्रेस से इस्तीफा दे दिया है। उन्होंने पार्टी के सभी पदों और प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दिया। बता दें कि गुलाम नबी आजाद काफी लंबे समय से नाराज चल रहे थे। आजाद ने इस संबंध में सोनिया गांधी को चिट्ठी भी लिखी है, जिसमें राहुल गांधी पर हमला बोला गया है। उन्होंने इस खत में राहुल पर बचकाने व्यवहार का आरोप लगाया। इससे पहले गुलाम नबी आजाद ने जम्मू कश्मीर कांग्रेस की प्रचार समिति के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया था। उन्हें उसी दिन इस पद पर नियुक्त किया गया था। उन्होंने जम्मू कश्मीर में पार्टी की राजनीतिक मामलों की समिति के सदस्यता से भी त्यागपत्र दे दिया था। वे कांग्रेस के नाराज नेताओं के G23 गुट में शामिल थे। G23 गुट कांग्रेस में लगातार बदलाव की मांग करता रहा है। इससे पहले कांग्रेस के नेता कपिल सिब्बल ने भी पार्टी से इस्तीफा दे दिया था। उन्हें सपा ने राज्यसभा भी भेजा था। प्रधानमंत्री कार्यालय के राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने कहा कि उधमपुर डोडा कठुआ संसदीय क्षेत्र देश के सबसे विकसित संसदीय क्षेत्रों में से एक है। मोदी सरकार के 8 सालों में इस संसदीय क्षेत्र में विकास के कई मील पत्थर स्थापित हुए हैं। डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने कहा कि प्रधानमंत्री के नेतृत्व में बिना किसी राजनीतिक भेदभाव के विकास करने के लक्ष्य से ऐसा संभव हो सका है। वह वीरवार को उधमपुर के पंचेरी में शंकरी मंदिर में माथा टेकने के बाद जनसभा को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि हर दूरदराज इलाके का विकास किया गया। ऐसा करते समय ये ध्यान में नहीं रखा गया कि वहां से हमें वोट मिले हैं या नहीं। उन्होंने इस मौके पर पंचेरी में संसदीय क्षेत्र विकास निधि से बनाए गए सामुदायिक केंद्र को भी लोगों को समर्पित किया। केंद्रीय मंत्री ने लोगों को विश्वास दिलाया कि पंचेरी को पर्यटन स्थल के रूप में विकसित करने के लिए हर संभव प्रयास किया जाएगा। क्षेत्र को टूरिस्ट हब के रूप में विकसित करने का काम शुरू किया गया है। क्षेत्र में एक नया पावर प्रोजेक्ट बनने से बिजली की समस्या का समाधान भी हो जाएगा। उन्होंने कहा कि लोगों की मांगों को पूरा करने के लिए गंभीरता से काम किया जा रहा है। पहले जम्मू कश्मीर में कॉर्निया ट्रांसप्लांट की सुविधा नहीं थी और लोगों को सिर्फ नेत्रदान के लिए चंद दिन ही जागरूक किया जाता था, लेकिन अब जीएमसी जम्मू और श्रीनगर में कॉर्निया ट्रांसप्लांट की सुविधा है और आपके नेत्रदान से किसी की भी जिंदगी रोशन हो सकती है।
इसी संदेश के साथ राजकीय मेडिकल कॉलेज जम्मू में नेत्रदान जागरूकता पखवाड़ा शुरू हो गया। इस मौके पर आयोजित कार्यक्रम में प्रिंसिपल जीएमसी डॉक्टर शशि सुदन मुख्य अतिथि थी। जीएमसी के नेत्र रोग देखभाल विभाग ने स्टेट ऑर्गन और टिश्यू ट्रांसप्लांट ऑर्गेनाइजेशन के सहयोग से आयोजित किए गए इस कार्यक्रम में ओपीडी के आसपास आए मरीजों, तीमारदारों व अन्य लोगों को नेत्रदान के प्रति जागरूक किया। डॉक्टर शशि सुदन ने कहा कि कॉर्नियल ब्लाइंडनेस एक बड़ी समस्या है, ये हमारे लिए एक चुनौती भी है। इससे निपटने के लिए ये ज़रूरी है कि हर कोई नेत्रदान के लिए आगे आए। उन्होंने कहा कि हर वर्ष भारत में 1 लाख कॉर्निया ट्रांसप्लांट की जरूरत पड़ती है, लेकिन 25,000 ही ट्रांसप्लांट हो पाते हैं। उन्होंने कहा कि अब जीएमसी जम्मू का नेत्र रोग देखभाल विभाग भी कॉर्निया ट्रांसप्लांट करता है, इसलिए लोगों को आगे आकर नेत्र रोग की शपथ लेनी चाहिए। अगर आप माता वैष्णो देवी के दर्शन के लिए आ रहे हैं तो अपनी ट्रेन का शेड्यूल फिर से चेक कर लें। जम्मू के पास बड़ी ब्राह्मणा से रेलवे स्टेशन यार्ड की रीमॉडलिंग के चलते जम्मू से कटरा के लिए रेल यातायात 14 सितंबर तक प्रभावित रहेगा। इसके चलते 15 रेलगाड़ियां अलग-अलग दिन रद्द रहेंगी और 10 को सीमित किया गया है। इससे जम्मू और वैष्णो देवी आने वाले यात्रियों को वैकल्पिक व्यवस्था करनी होगी। परेशानी से बचने के लिए जरूरी है कि श्रद्धालु अपनी ट्रेन के बारे में पहले से ही आश्वस्त हो लें। ये भी बता दें कि बड़ी ब्राह्मणा में रेलवे मॉल गोदाम के लिए अतिरिक्त यार्ड का निर्माण चल रहा है। इस समय वैष्णो देवी के लिए यात्रा सामान्य चल रही है। अगले माह ही नवरात्र शुरू होने वाले हैं और उस दौरान श्रद्धालुओं की संख्या काफी बढ़ जाती है। ऐसे में रेलवे नवरात्र से पहले ही काम पूरा कर लेना चाहता है। भारतीय जनता पार्टी में देवेंद्र सिंह राणा का कद बढ़ गया है। पार्टी हाईकमान ने उन्हें हिमाचल प्रदेश का चुनाव सह प्रभारी बनाया। देवेंद्र राणा एक साल पहले ही नेशनल कॉन्फ्रेंस को छोड़कर भाजपा में शामिल हुए थे। वह प्रधानमंत्री कार्यालय में राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह के छोटे भाई हैं। भाजपा में शामिल होने के बाद प्रदेश से बाहर उन्हें दी गई ये पहली अहम जिम्मेदारी है। भाजपा में शामिल होने से पहले देवेंद्र राणा नेशनल कॉन्फ्रेंस के जम्मू संभाग के प्रांतीय प्रधान थे। उनके साथ नेशनल कॉन्फ्रेंस के वरिष्ठ नेता सुरजीत सिंह सलाथिया सहित कई नेता भी भाजपा में शामिल हुए थे। आपको ये भी बता दें कि राणा प्रधानमंत्री कार्यालय में राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह के भाई हैं। नेशनल कॉन्फ्रेंस में उन्हें जम्मू संभाग का प्रधान का दायित्व सौंपा गया था। यही नहीं, जम्मू कश्मीर में जब नेशनल कॉन्फ्रेंस की सरकार थी, उस समय देवेंद्र सिंह राणा तत्कालीन मुख्यमंत्री उमर अब्दुल्ला के सलाहकार हुआ करते थे। मोदी लहर के दौरान उन्होंने नगरोटा विधानसभा सीट पर भी जीत दर्ज की थी। उनकी लोगों में काफी पैठ है।
माता वैष्णो देवी की यात्रा के लिए 5 वर्ष से ऊपर के प्रत्येक श्रद्धालु के लिए आरएफआईडी कार्ड लेना अनिवार्य कर दिया गया है। पंजीकरण केंद्रों पर तत्काल कार्ड प्राप्त करने वाले श्रद्धालु हों या ऑनलाइन बुकिंग करवाने वाले यात्री, आरएफआईडी कार्ड के बिना किसी को भी यात्रा करने की अनुमति नहीं दी जाएगी। 15 अगस्त से ट्रायल के तौर पर जारी इस नई व्यवस्था के तहत वर्तमान में सभी पंजीकरण केंद्रों पर श्रद्धालुओं को आरएफआईडी कार्ड उपलब्ध करवाया जा रहा है। पूरी उम्मीद है कि सितंबर के प्रथम सप्ताह में श्री माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड की ओर से आरएफआईडी की सुविधा पूरी तरह से लागू कर दी जाएगी। देश विरोधी गतिविधियों को अंजाम देने के लिए कश्मीर से जम्मू भेजी हवाला राशि के मामले में फरार आरोपित फारूक अहमद नायकू उर्फ उमर को विदेश मंत्रालय की मदद से दुबई से डिपोर्ट कर भारत लाया गया। इसके बाद पुलिस की स्टेट इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने उसे दिल्ली के अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे से अपनी हिरासत में ले लिया। एसआईए फारूक को लेकर जम्मू रवाना हो गई है। जम्मू पुलिस ने 31 मार्च रात को तवी पुल का हवाला में 6.90 लाख के साथ मोहम्मद शरीफ शाह निवासी कोकरनाग, अनंतनाग, कश्मीर को गिरफ्तार किया था। शरीफ हवाला राशि को कठुआ के पूर्व मुख्यमंत्री बाबू सिंह को सौंपने ये राशि आया था। पुलिस कार्रवाई के दौरान पूर्व मंत्री बाबू सिंह वहां से भाग निकला था, जिसे जम्मू पुलिस ने कुछ दिन बाद कठुआ से गिरफ्तार कर लिया था। लंपी त्वचा रोग के मामले बढ़ने के बाद अब प्रदेश सरकार भी हरकत में आ गई। सरकार ने जम्मू और कश्मीर के लिए दो अलग-अलग टास्क फोर्स बनाने को मंजूरी दी है। इन टास्क फोर्स की अध्यक्षता शेर कश्मीर कृषि विश्वविद्यालय जम्मू और कश्मीर के वैज्ञानिक करेंगे। इसमें पशुपालन विभाग के सदस्य भी होंगे। टास्क फोर्स लगातार बढ़ रहे मामलों की निगरानी करने के अलावा इसके नियंत्रण में भी अपना सहयोग देगी। सरकार ने इसके अलावा पशु अधिनियम 2009 में संक्रामक रोगों की रोकथाम और नियंत्रण की धारा 6 के तहत एक अधिसूचना जारी करते हुए जम्मू कश्मीर के नौ जिलों की बात करते हैं तो इसमें उन्होंने 2009 में संक्रमण रोगों की रोकथाम के लिए ये धारा के तहत अधिसूचना जारी की, जिसमें नौ जिलों को नियंत्रित क्षेत्रों के रूप में घोषित किया गया है। इसी अधिसूचना के तहत प्रदेश के बाहर से दुधारू पशुओं के आयात पर पूर्ण प्रतिबंध लगा दिया गया है। जम्मू कश्मीर के भीतर भी एक जिले से दूसरे जिले में इन पशुओं को लाने ले जाने पर रोक लगा दी गई है। वहीं लंपी त्वचा रोग को रोकने के लिए दोनों ही संभागों में टीकाकरण अभियान शुरू कर दिया गया है। अति संवेदनशील आबादी को बीमारी को फैलने से रोकने के लिए युद्ध स्तर पर संबंधित उपकेंद्रों के आसपास रिंग टीकाकरण के रूप में टीके लगाए जा रहे हैं।
उत्तरी कश्मीर के बारामूला जिले में उड़ी के कमलकोट इलाके में सतर्क सेना के जवानों ने पाकिस्तान की ओर से आतंकियों की घुसपैठ को नाकाम बनाते हुए तीनों आतंकियों को ढेर कर दिया। मारे गए आतंकियों के पास से हथियार और गोला बारूद बरामद किए गए हैं। अन्य विवरण प्रतीक्षारत हैं। यहाँ हम ये बता दें कि गत 21 अगस्त को राजौरी के जंगड़ सेक्टर में भारतीय क्षेत्र में घुसपैठ करते हुए आतंकी तबरीक हुसैन को पकड़ा गया था। सैन्य अस्पताल में भर्ती तबरीक ने खुलासा किया कि मैं चार से पांच लोगों के साथ पाकिस्तानी सेना के कर्नल यूनुस द्वारा भेजे गए एक आत्मघाती मिशन पर यहां आया था। उन्होंने मुझे भारतीय सेना को निशाना बनाने के लिए 30,000 रुपए दिए थे। 21 अगस्त को घुसपैठ करते समय राजौरी के जंगड़ सेक्टर में पकड़ा था। ये भी बताया जा रहा है कि आने वाले दिनों में पाकिस्तान की बॉर्डर एक्शन टीम यानी बैट एक साथ तीन से चार जगहों पर हमला कर सकती है। ये वजह है कि भारतीय सीमा पर तैनात भारतीय जवान हर समय मुस्तैद रहते हैं, लेकिन पिछले चार दिनों में सीमा पार बढ़ रही हलचल के उपरांत भारतीय सेना के जवान, बीएसएफ और अन्य सुरक्षा एजेंसियां सीमा पर पहले से अधिक सतर्कता बरत रही हैं। यही वजह है कि उड़ी के कमलकोट इलाके में जब पाकिस्तान की ओर से तीन आतंकियों ने घुसपैठ करने की नापाक कोशिश की तो सुरक्षा बलों ने उन्हें आत्मसमर्पण करने के लिए चेतावनी दी थी। उन्होंने इसे अनसुना कर वापस पाकिस्तानी सीमा की ओर लौटने लगे। इसी दौरान सुरक्षा बलों ने फायर खोल दिए और तीनों आतंकियों का काम तमाम कर दिया। मारे गए तीनों आतंकियों की पहचान की जा रही है। उनके पास से काफी मात्रा में हथियार और गोला बारूद बरामद हुआ। उड़ी में कमलकोट इलाके के आसपास अभी भी तलाशी अभियान जारी है। राजकीय मेडिकल कॉलेज जम्मू के डॉक्टरों ने दावा किया है कि इस अस्पताल में सांप के काटने के बाद इलाज के लिए आने वाले अधिकांश मरीज ठीक होकर वापस जाते हैं। मरीजों का इलाज करने में कॉलेज पूरी तरह से सक्षम है। सांप काटने के बाद मरीजों के प्रबंधन और इसके लिए ली जाने वाली एहतियातों पर आयोजित कार्यक्रम में डॉक्टरों ने यह दावा किया। इस आयोजन में कम्युनिटी मेडिसिन विभाग के प्रोफेसर डॉक्टर राकेश बहल ने इसका आयोजन किया। Doctor Rakesh Bahl, doctor Surabhi Mahajan, doctor Renu Bakhlu, doctor Rohit Mattu, doctor Sambyal ने सांप के काटने के बाद होने वाले इलाज पर विस्तार से जानकारी दी। बाद में डॉक्टरों के एक पैनल ने इस विषय पर भी चर्चा की। अगर आप माता वैष्णो देवी के दर्शन के लिए आ रहे हैं तो अपनी ट्रेन का शेड्यूल फिर से जांच लें। जम्मू के पास बड़ी ब्राह्मणा रेलवे स्टेशन पर यार्ड की रीमॉडलिंग के चलते जम्मू और कटरा के लिए रेल यातायात 31 सितंबर से 14 सितंबर तक प्रभावित रहेगा। रिपीट। अब वक्त हो चला एक ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद। मजबूती की पहचान ACC cement, Messrs Bishandas Jaswal and Sons, authorised stockist, ACC cement, 45 Transport Nagar, Jammu.
रंगीन खबरों की परत दर परत खोलता है तबसरा।
तबसरा बयां करता है खबर के पीछे की कहानी।
पीर पंचाल से सब कुछ दिखता है।
ब्रेक के बाद बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। युवा राजपूत सभा द्वारा आज भी तालाब तिल्लो चौक में जोरदार प्रदर्शन किया गया। उन्होंने कहा कि उन्होंने महाराजा हरि सिंह जी की छुट्टी को लेकर प्रदर्शन किया था, लेकिन सरकार है कि उन्होंने धारा 144 लागू कर दी, यानी कि विक्रम चौक पर तवी पुल पर लेकर कोई भी प्रदर्शन नहीं कर सकता। उन्होंने कहा कि ये सरासर डोगरों के साथ नाइंसाफ़ी है और उनकी आवाज़ को दबाने की कोशिश की जा रही है।
आज जो महाराजा हरि सिंह जी, जो हमारे डोगरों की आन बान और शान है, जिनके लिए हम छुट्टी मांग रहे हैं, परसों इन लोगों ने रातों रात सेक्शन 144 इम्प्लीमेंट करके ये बता दिया है कि ये जो अंधी, बहरी और गूंगी सरकार है, ये सिर्फ लोगों की आवाज़ दबा सकती है, लेकिन लोगों के जज्बात नहीं दबा सकती। ये मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि एलजी सरकार, गवर्नर साहब, लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब, आप जल्द से जल्द महाराजा हरि सिंह जी की छुट्टी को लागू कीजिए, वरना ये जो डोगरा समाज है आपको मुंह तोड़ जवाब देगा और आपकी जो कुर्सी है उसे उठाकर यूपी, जहां आपके बिहार में जहां से भी आप आए हैं, वहां पे पहुंचाएंगे। मैं आपसे फिर एक बार हाथ जोड़कर ये गुजारिश करना चाहता हूं कि जल्द से जल्द महाराजा हरि सिंह जी की छुट्टी को लागू कीजिए, वरना इसके जो परिणाम होंगे वो बड़े विपरीत होंगे।
जानवरों में पाई जाने वाली बीमारी लंपी डिजीज़ आजकल किसानों के लिए इस चीज़ चिंता का विषय बनी हुई है। हर एक जानवर को किस तरह से सुरक्षित रखा जाए, लंपी डिजीज़ से बचाया जाए, इसके बारे में अधिक जानकारी साझा की गई। इसके बारे में अधिक जानकारी साझा की डायरेक्टर एनिमल हस्बेंड्री ने। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस संबोधित करके इसके बारे में किसानों को जानकारी मुहैया करवाई।
जो बॉर्डर एरियाज़ हैं वो पाकिस्तान के एरिया से लगते हैं, तो इस संभावना से भी ये रूल आउट नहीं किया जा सकता कि वहाँ से ये बीमारी ना आए।
सर, ये भी जानना चाहेंगे कि अभी तक इससे कितने पशु ग्रस्त हुए हैं और कितनों को बचाया गया, कि रिकवरी रेट भी जानना चाहेंगे।
मैं आपसे ये कहूँगा कि इस वक्त हमारे पास कोई 17,500 के लगभग जो कैटल्स हैं वो अफेक्टेड हैं। 17,500 में से हमारा 7,000 पशु जो है वो रिकवर हो चुका है और वो वापस अपनी हेल्दी पोजीशन में आया हुआ है। और इसके अलावा जो डेथ रेट है, डेथ इसमें 111 एनिमल्स की डेथ हुई है। तो इसमें ये देखने में आया है कि जिन किसान भाइयों ने जल्दी से हमारे एनिमल हस्बेंड्री डिपार्टमेंट के लोगों को इसकी जानकारी दी थी, उनके एनिमल्स रिकवर हुए और जल्दी जिन्होंने इस बारे में, अपने एनिमल्स के बारे में हमारे एनिमल हस्बेंड्री डिपार्टमेंट को नहीं बताया था और ये लंपी स्किन डिजीज़ से ज़्यादा ग्रेव सिचुएशन जब हो गई तो उनमें फैटल्टीज़ हुई हैं। मैं आपके माध्यम से अपने सारे किसान भाइयों को
PP News Line के प्राइम टाइम के आज के इस अंक में बस इतना ही। मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए PP News Line. नमस्कार।
जम्मू में आई टेस्टिंग की साइंटिफिक और मॉडर्न टेक्नोलॉजी के लिए हमेशा याद रखें जहां पर रखा जाता है आपकी हर जरूरत का ख्याल।
जेम ऑप्टिशियंस, Gem Opticians with the facility of eye exercise, A scan biometry, pachymetry और ऑटोमेटेड फील्ड एनालाइजर।
और हाँ, हमारे यहाँ बढ़िया क्वालिटी के ब्रांडेड स्पेक्टिकल्स, सनग्लासेस और कॉन्टैक्ट लेंसेज मिलते हैं।
आपका भरोसेमंद एक ही नाम,
जेम ऑप्टिशियंस, गांधीनगर।
जेम ऑप्टिशियंस, नई बस्ती।
जेम ऑप्टिशियंस, अम्फल्ला।
जेम ऑप्टिशियंस, त्रिकुटा नगर।